यदि आप किसी भी स्त्री पुरुष, किसी भी महिला को अपने प्यार में तड़पाना चाहते हैं, अपने करीब लाना चाहते हैं, अपनी उससे हर बात मनवाना चाहते हैं, तो आज हम आपके लिए मोहब्बत में जीत हासिल करने का, प्यार में जीत हासिल करने का बड़ा ही पावरफुल और एक असली वशीकरण विधि आज हम आपको बताएंगे, जिसको यदि आप अच्छे से समझ लेते हैं और जैसे जैसे हम बता रहे हैं वैसे वैसे इस विधि को आप कर देते हैं तो यकीन मानिए पल भर में ही किसी भी लड़का लड़की को अपनी मोहब्बत में बेचैन कर सकते हैं, अपनी मोहब्बत में उसको तड़पा सकते हैं, अपने प्यार में उसको गुलाम बना सकते हैं। लड़का लड़की हर समय आप ही के बारे में सोचेगी, हमेशा आप ही के बारे में बात करेगी, आप ही के ख्यालों में वह खोया रहेगा, खोई रहेगी। आप जैसे जैसे उससे चाहेंगे वह वैसे वैसे करने लगेगा, करने लगेगी। फिर चाहे वह स्त्री पुरुष कोई आपका पति हो, पत्नी हो, गर्लफ्रेंड हो, बॉयफ्रेंड हो, कोई भी हो, किसी के लिए भी आप इस विधि को कर सकते हैं। मैं गारंटी देता हूं 100% आपका काम होगा। जी हाँ भक्तों, कोई भी कर सकता है इसको लिए। इसको करने के लिए आपको किसी तांत्रिक, मौलवी, बाबा, पंडित किसी के पास जाने की कोई आवश्यकता नहीं। आप खुद से घर बैठे बिल्कुल मुफ्त में इसको कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि करना क्या है। इसको करने के लिए आपको जो हमने वीडियो में देख दिखाया भी है, आपको फ़ोटो में दिखाया है, मतलब थंबनेल पर दिखाया है, वो आपको एक पत्ता लेना है, वो है बरगद का पत्ता। जी हाँ, एक बरगद का पत्ता और सिर्फ एक लौंग, और किसी भी स्त्री पुरुष को आप अपने वश में कर सकते हैं, अपना गुलाम बना सकते हैं, अपनी मोहब्बत में उसको तड़पा सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको इसमें दिन बता दूं, यह विधि आप शनिवार और मंगलवार के दिन करेंगे तो बहुत जल्दी इसका परिणाम आपको देखने को मिलेगा। तो आपको करना क्या है, ध्यान से देखिएगा। <clears throat> वन टाइम का यह टोटका है, सिर्फ एक बार के करने से ही आपको इसका रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। ठीक है, ऐसा नहीं है इसको कि आपको 7 दिन तक करना है या 5 दिन तक करना है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो आपको क्या करना है, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले हम एक मंत्र बता रहे हैं जो कि वशीकरण का एक बहुत ही पावरफुल और शक्तिशाली मंत्र है। इस मंत्र का आपको प्रयोग करना है और पत्ते का क्या करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, मंत्र ध्यान से देखिएगा, हम लिख करके भी बता रहे हैं और आपको बोल करके भी बताएंगे। ठीक है, आपको यहाँ पर अमुकी के स्थान पर उस स्त्री या पुरुष के नाम का उच्चारण करना है जिसको भी आप अपने वश में करना चाहते हैं। बहुत ही आसान और बड़ा ही पावरफुल मंत्र है। मंत्र है ओम हृदय अमुकी वश, ओम हृदय अमुकी वश। ये मंत्र आपको बोलना है। लौंग को इस तरह से अपने हाथ में ले लेना है और इस मंत्र को आपको कम से कम 33 बार, ठीक है, 33 बार या 99 बार आपको इस मंत्र को बोल देना है। बोलने के बाद इसके ऊपर आपको फूंक मार देनी है, यानी दम कर देना है।
इस तरह से सात बार आपको फूंक मार देनी है अपने प्यार का मन ही मन ध्यान करके और अपने प्यार का नाम का उच्चारण करके, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इस लौंग को आपको उस पत्ते के अंदर घुसा देना है, ठीक है। इस प्रकार से जैसे कागज़ है, जैसे हमने इसमें घुसाया है, इस प्रकार से आपको लौंग को उस पत्ते के अंदर घुसा देना है, ठीक है। लौंग को घुसाने के बाद आपको क्या करना है, इस पत्ते को ले जा कर के घर से बाहर कहीं जाना है। या तो आपको बहता हुआ पानी मिल जाए तो बहते हुए पानी में छोड़ दे, या आपको इस पत्ते को किसी भी पेड़ के नीचे आपको जड़ में रख करके चले आना है। बस इतना सा कार्य आपको करना है। इतना करने के बाद आप देखेंगे जिसके लिए भी यह विधि आपने की थी वह आपकी मोहब्बत में बेचैन हो जाएगा, बेचैन हो जाएगी, आपसे मिलने के लिए तड़प उठेगा, तड़प उठेगी।